जी असलाम अलेकूं मेरा नाम कलीम है वेल्किम टू नेजबिन ट्यूब और आज का जो मेरा डिसकेशन टापिक है आज मैं आप लोगों को यह बताऊंगा कि आप लागन करके चेक कर सकते हो कि आपका जो बैंक अकांट है वह किस टाइप का है आपका टाइप अकॉंट को पता है कि मिरा जो बैंक अकॉंट है काफी सारे कांट है काफी लोगने मुझे कमेंट सेक्षिन में यह कुछ आए कि मुझे कैसे पता चारिगा कि मेरा जो बैंक इकांट है इसका टाइप कौन साहिब कौन किस टाइप का मेरा अकॉंट है तो आज हम यह करेंगे और आपने टापिक की तरह जाने से पहले आप से करूंगा कि आपने भी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंड़ी सब्सक्राइब कीजिए गा और बेल आइकन भी प्रेस करें और आप लोगन की इन्फरमेशन के लिए बैंकिंग के वाले से मैं अच्छी वीडियो बनाता होता हूं काफी इन्फरमेटिव होती है और मेरी वीडियो देखना चाते हैं मेरे सरी यूट्व चैनल के छाहिएगा वहां से आप मेरे अक्सेस कर सकते हों और अगर आवसे वहां पूख पूप्तल का वीडियो ना मिलें तो करके पूचें तो मैं अपस्लिम को रिपिलाइब करोंगा तो जैसा के भी आप देख सकते हैं कि मैं HVL mobile app को लागिन कर चुका हूं सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद हमारे पास जो my account का option है इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद my account में हमारे पास काफी सारे सब options हैं आप बेसिकली हम जा रहे हैं account maintenance certificate download करें जब आप अगर आपको पता है तो आप ये वीडियो आगे मत देख किएगा असल में हम बैंक maintenance certificate जब download करेंगे उस पर type of account mention होता है इसमें मैं आलड़ी भी वीडियो बना चुका हूं कि आप account maintenance certificate कैसे download का सब्सक्राइब और भी काफी सारी चीज़ें होती हैं तो यहां हमारे पास है account maintenance certificate मैं इस पर click करूँगा basically account maintenance certificate पर ही जो आना type of account हमारा लिखा हुआ होता है तो मेरे एक्विल में काफी सारे account है आपका जिस भी account का आपको मालूम करना हो कि आपका type of account कौन सा है तो आप जो है ना वह account select करें तो यहां इसके बाद मैं generate पर click करूँगा यह generate मैंने जैसी क्लिक किया तो next जो है फाइल जो है वो open हो जाएगा जो मैंने download की है अब मैं आप लूम को दिखाऊंगा कि जो है ना आप जो है ना जो फत्र हमारे पास जो जो download हो गया इसमें आप कैसे चेक कर सकते हैं तो यहां जी हम जाएंगे जो जो download हो गया डिस्क टाप और हमारे पास यह download हो गया है तो यहां से भी आप देख सकते हैं कि में काफी सारी चीजें में जिसमें क्या है एकाउंट टाइटल भी है यहां आप रह सकते हैं कि जो एकाउंट टाइप है पर लिखा हुआ है बेसिक बेंकिंग इकाउंट है यहां आप लोग को एक और भी इनफरमेशन दो आपने वीडियो देख लिए अब जब एकाउंट type में current ना लिखा हुआ हो मतलब saving ना लिखा हुआ हो तो फिर जो ना वो current account ही होता है current account में current को mention नहीं कर सकते for example अगर मेरा PLS account होता तो यहां लिखा हुआ होता account type में PLS saving account अगर मेरा और कोई saving account होता तब भी जहां लिखा हुआ तो उसके साथ saving जो है ना वो लाजमी लिखते हैं जब जो है ना saving mention ना हो तो इस वीन आपका जो भी type of account है वो current account है यहां हमने दो चीज़ें लेंड की एक तो जो है type है हमने चेक किया कि saving है कि current है और अगर saving और current में कौन सा type है वो भी आप देख सकते हैं तो मैं मिन करता हूं कि जहें वीडियो आप लोगों के लिए helpful है और अगर आपका कोई क्वेस्टिन है मुझसे क्विमेंट सक्चेने पूचिए गा मैं आप लोगों को response करूँगा और banking के हाले से मेरी वीडियो लाजमी देखिएगा उसके लिए मेरे सीजी यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में आपको बैंकिंग के वाले से काफी इंफर्मेटिव वीडियो मिलेंगी और इसके लावा एक ब्यार फैडल बॉर्ड आफ रेविन्यू से स्कूर्टिज एंड एक इस एची वीडियो के साथ लने के बाद